वीडियो के अंदर गाइस यहाँ पे मैं रिव्यू करने वाला हूँ मार्केट लिंक्ड डिबेंचर्स का कि मार्केट लिंक्ड डिबेंचर्स आखिर होते क्या है, किस तरह से काम करते हैं। रिसेंटली incred money प्लेटफॉर्म ने जो है निफ्टी 50 का mld बॉन्ड इशू किया है, जिसमें आपको कैपिटल प्रोटेक्शन भी मिलता है और निफ्टी 50 का 1.5x रिटर्न भी मिलता है। वैसे इसके पहले भी इन्होंने एक mld लॉन्च किया था और उसके अंदर मैंने पर्सनली इन्वेस्ट किया था, तो मैं अपनी खुद की भी यहाँ पे परफॉर्मेंस वगैरह दिखाने वाला हूँ। प्लस mld के अंदर क्या प्रो होते हैं, क्या रिस्क होते हैं, ये आपको सब कुछ जानने को मिलेगा, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट के बारे में इंडिया में कई सारे लोगों को नहीं पता है। तो प्लीज यहाँ पे पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। साथ में Disclaimer देना चाहूंगा, मैं कोई भी SEBI Registered पर्सन नहीं हूं, ना ही कोई ये वीडियो स्पॉन्सर वीडियो है। मैं इस वीडियो के थ्रू आपको केवल एक एजुकेट करने की कोशिश करूंगा। भाई पहले बात करते हैं कि एमएलडीज क्या होते हैं। तो mld के फुल फॉर्म होती है मार्केट लिंक्ड डिबेंचर। ये इस टाइप के कुछ हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो इक्विटी में भी निवेश करते हैं और डेट के अंदर भी निवेश करते हैं। ये कॉर्पोरेट बॉन्ड्स की तरह यहाँ पे मार्केट के अंदर इशू होते हैं। प्लस ये दो टाइप के होते हैं, आप एक होते हैं प्रिंसिपल प्रोटेक्टेड, यानी कि आपने जो पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं वो आपका प्रोटेक्शन के अंदर रहता है। सेकंड होता है नॉन प्रिंसिपल प्रोटेक्टेड mld. अब गाइस mld काम कैसे करता है, तो चलिए इसको प्रैक्टिकल समझने के लिए Incred की वेबसाइट पे चलते हैं। तो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, ये आ चुका है Incred का 1.5x निफ्टी एक्सेलरेटर mld अप्रैल 2026, यानी ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 26 महीने का बेसिकली ये इन्वेस्टमेंट पीरियड है। तो यहाँ पे गाइस आपको 98,500 रुपीज इन्वेस्ट करने हैं। मिनिमम जो ये रिटर्न है वो 0% का है और मैक्सिमम 33% का है। अब इसका मतलब क्या है, प्लस इसमें मल्टीप्लायर जो है 1.5x का है। इसको समझने के लिए इस चार्ट को हम लोग सिंपली तरीके से समझ लेते हैं कि mld काम कैसे करता है। तो देखिए अभी राइट now मान लीजिए आप 1 लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको तीन सिनेरियो बताना चाहूंगा। एक होता है निफ्टी मान लीजिए नेगेटिव रिटर्न्स जब जनरेट करता है, तो अगर मान लीजिए आप किसी एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड में या ईटीएफ में निवेश करते हैं 1 लाख रुपए, तो मान लीजिए अगर आपका माइनस दस परसेंट हो जाता है निफ्टी 50, तो आपका इन्वेस्टमेंट जो वैल्यू होता है वो 90,000 रुपए का हो जाता है। लेकिन इस mld की अच्छी बात क्या है, अगर ये निफ्टी 50 यहाँ पे अगर नेगेटिव में रिटर्न्स जनरेट करता है तो उस केस में आपका जो प्रिंसिपल है वो प्रोटेक्टेड रहेगा, यानी गाइस आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो नेगेटिव के अंदर नहीं जाएगा, ये अल्टीमेटली आपको 0% का रिटर्न यहाँ पे प्रोवाइड करता है। अगर निफ्टी मान लीजिए माइल्डली जो है अगर बुलिश सिनेरियो है, अभी जैसे निफ्टी 50 22,000 के आसपास चल रहा है, तो मान लीजिए 22,000 से जंप करके ये 24,200 रुपये हो जाता है, तो अगर निफ्टी 50 यहाँ पे 10% का रिटर्न निकाल के दे रहा है तो उसका 1.5x यानी कि 15% का जो रिटर्न है वो ये बॉन्ड निकाल के देगा, यानी आपका 1 लाख रुपए का जो इन्वेस्टमेंट है वो सीधा 1,15,000 रुपए बन जाएगा। इसी तरह से मान लीजिए एज्यूम कीजिए कि निफ्टी 50 जो है आपका आने वाले यहाँ पे 26 महीने के अंदर मान लीजिए 27,500 चल जाता है, तो आपका जो 25% है ये वाला बॉन्ड जो है उसका 33% आपको बना के देगा। लेकिन इसके अंदर एक मैक्सिमम लिमिट है 33% की, यानी कि अगर निफ्टी 50 मान लीजिए 30,800 रुपए चल जाता है, यानी सीधा 40% का ग्रोथ रेट, वो भी 2 सालों के अंदर, तो उस केस में ये बॉन्ड मैक्सिमम केवल आपको 33% का ही रिटर्न कमा के देगा। यानी भाई अगर मैं सिंपली आपको समराइज करना चाहूं तो इसमें तीन सिनेरियो बन सकते हैं। अगर निफ्टी 50 20% का रिटर्न निकाल के देता है तो उसका 1.5x यहाँ पे ये वाला बॉन्ड जो है 30% का रिटर्न निकाल के देगा।
अगर निफ्टी 50 जो है 35% का रिटर्न निकाल के देता है तो ये वाला जो बॉन्ड है वो केवल 33% का रिटर्न निकाल के देगा, क्योंकि इसके अंदर अपर कैपिंग लिमिट लगी हुई है। इसके अलावा अगर निफ्टी 50 नेगेटिव के अंदर जाता है, माइनस ट्वेंटी परसेंट, माइनस थर्टी परसेंट, तो ये वाला बॉन्ड आपको कोई भी रिटर्न निकाल के नहीं देगा, आपकी कैपिटल को ये प्रोटेक्टेड रखेगा। तो अगर एक मैं यहाँ पे मैक्सिमम सिनेरियो के अंदर बात करूं तो अगर मान लीजिए मैक्सिमम इसका जो रिटर्न है 33% का निकलता है, तो यहाँ पे आने वाले 26 महीने के अंदर आपको 14.05 का जो है एक्सआईआर देखने को मिल जाता है। अब गाइस आप लोग बात करोगे कि यार ये कैपिटल को कैसे प्रोटेक्शन करता है, कि इसका इन्वेस्टमेंट का स्टाइल क्या होता है। तो देखिए इसको एक नॉर्मल एग्जाम्पल की तरह समझते हैं। मान लीजिए आपने हंड्रेड रुपीज कंपनी को यहाँ पे दिए incred money को, तो ये हंड्रेड में से क्या करेगा, बीस रुपए जो है मार्केट लिंक कंपोनेंट के अंदर लगाता है, जिसके अंदर ये निफ्टी के ऑप्शन को बाय करता है। अब ये जो बीस रुपए का अमाउंट है अगले छब्बीस महीने में या तो जीरो हो जाएगा या ये बीस रुपए का अमाउंट सीधा तैंतीस रुपए बन जाएगा। वहीं पे आपका जो अस्सी रुपए का जो कंपोनेंट है उसको डेट के अंदर ये निवेश करता है और ये अस्सी का सिंपली तरीके से सौ हो जाएगा। अब यहाँ पे होता क्या है, अगर बीस का यहाँ पे जीरो हुआ तो स्टिल आपका अस्सी का सौ हो चुका है और आपने इन्वेस्ट भी सौ किया था, यानी आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो यहाँ पे प्रोटेक्टेड रहता है। लेकिन लेट सपोज अगर ये बीस का तैंतीस या उसके नीचे भी जाता है तो आपको सौ प्लस जो भी ये यहाँ पे रिटर्न कमा के देगा वो आपको रिटर्न मिल जाता है। तो इससे क्या होता है, निफ्टी 50 के इक्वल तो आपको रिटर्न देखने को मिलता ही है, लेकिन नेगेटिव के अंदर आपकी कैपिटल भी यहाँ पे प्रोटेक्शन रहती है। तो इस तरह से भाई ये इक्विटी के ऑप्शंस के अंदर और डेट कंपोनेंट में निवेश करके सिंपली तरीके से आपको एक बैलेंस रिटर्न निकाल के देता है, यानी कि मैक्सिमम साइड, अ, 33% का रिटर्न और अगर आप नेगेटिव साइड देखेंगे तो 0% का रिटर्न। इसको और अच्छे से हर सिनेरियो पे समझना चाहते हैं तो इन्होंने यहाँ पे सिंपली चार्ट भी दे रखा है। तो आप निफ्टी 50 के लेवल्स के ऊपर निफ्टी 50 के रिटर्न्स के अकॉर्डिंग ये बॉन्ड जो है कितने रिटर्न्स निकाल के दे सकता है, इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अब गाइस इस IncredMLD की अगर मैं बात करूं तो IncredFinancial Service Limited ने इसको लॉन्च कर रखा है अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। प्लस ये पूरा का पूरा एक सेबी सिक्योरिटीज जो है यहाँ पे लिस्टेड होगा, मतलब स्टॉक मार्केट में भी ये, अ, यूनिट जो है यहाँ पे लिस्टेड होगी। क्रेडिट रेटिंग की बात करूं तो इस mld को ए प्लस स्टेबल यहाँ पे मिला हुआ है, तो जो कि काफी अच्छी क्रेडिट रेटिंग है। मैच्योरिटी की बात करूं तो 26 महीने बाद में होगी, यानी एक लाख रुपए की जो आपकी मैच्योरिटी है, मिनिमम जो इन्वेस्टमेंट साइज है वो 26 महीने के बाद में यहाँ पे मैच्योर होगा। सिक्योरिटी भी है, प्लस इसके अंदर आपको 100% आपका प्रिंसिपल प्रोटेक्टेड मिल जाता है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करूं, ऑलरेडी बता चुका हूं, छ-, 26 महीने के अंदर मैक्सिमम ते-, 33% का रिटर्न आपको मिल सकता है। और एक्सआर की बात करूं तो 14.05% पर एनम हो गया। अब गाइस ये जो निफ्टी के लेवल्स है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किए, तो वो कैसे काउंट होंगे, तो इनिशियल जो लेवल होगा निफ्टी 50 का ये एवरेज निकालेगा 29 फेब से 28 मार्च, अ, 2024 के बीच में। और जब निफ्टी 50 का जो फाइनल लेवल होगा, जब ये मैच्योर होगा बेसिकली, तो उस टाइम पे ये 2026 के निफ्टी 50 के लेवल जो है 29 जैन से लेकर 26 फैब के बीच में निकालेगा। अब गाइस आप लोगों ने इसके सारी चीजें तो यहाँ पे समझ ली। अब बात करते हैं कि इसके अंदर रिस्क क्या है। तो देखिए इसमें तीन टाइप के डेफिनेटली रिस्क हो सकते हैं। पहला है मार्केट रिस्क। मार्केट रिस्क का क्या मतलब है कि निफ्टी 50 अगर नेगेटिव के अंदर जाता है तो क्या आपका पैसा डूब सकता है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, ये बेसिकली आपका प्रिंसिपल जो है हंड्रेड परसेंट यहाँ पे प्रोटेक्टेड रहेगा, क्योंकि साथ में ये डेट सिक्योरिटी के अंदर भी इन्वेस्ट करता है। सेकेंड में एक होता है क्रेडिट रिस्क, यानी कि लेट सपोज जो भी मार्केट के अंदर कॉर्पोरेट बॉन्ड इश्यू होते हैं, अगर कल को कंपनी बैंकरप्ट वगैरह हो जाती है तो उस टाइम पे आपको ये देखना चाहिए कि वो जो बॉन्ड है वो सिक्योर बॉन्ड है कि नहीं है, और उसके साथ में उसको जो क्रेडिट एजेंसी उसने क्या रेटिंग दे रखी है। तो भाई यहाँ पे क्रिसल ने काफी अच्छी ए प्लस स्टेबल की यहाँ पे रेटिंग दे रखी है, जो कि काफी अच्छी मानी जा सकती है। प्लस ये सिक्योरिटी जो है बाकायदा स्टॉक मार्केट के ऊपर लिस्टेड होगी और यहाँ पे ये एमएलडी बेसिकली सिक्योर्ड भी है। इसके अलावा गाइस तीसरा सबसे बड़ा रिस्क होता है लिक्विडिटी रिस्क, यानी कि आज आपने पैसा लगाया, चौबीस महीने तक आप रुक नहीं सकते, बीच में ही आपको मान लीजिए पैसों की रिक्वायरमेंट पड़ गई तो उस केस में क्या होता है, कोई भी यहाँ पे खरीदने वाला जो है बायर नहीं मिल पाता आपको ओपन मार्केट के अंदर। तो उस केस में भी अगर आप InCred प्लेटफॉर्म के थ्रू बाय करते हैं तो ये खुद ही जो है अपनी सिक्योरिटी जो है two percent over the current value of the basically जो है आपको लिक्विडेशन हो जाता है, मतलब दो परसेंट का आपको यहाँ पे बियर करना पड़ेगा और आप कभी भी यहाँ पे इस सिक्योरिटी से जो है एग्जिट वगैरह भी हो सकते हैं। चलिए गाइस मैं आप लोगों को अपना लाइव जो है अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो भी दिखाना चाहूंगा जो मैंने लास्ट एमएलडी के अंदर इन्वेस्ट किया था। तो आप स्क्रीन के सामने दे सकते हैं, मैंने अगस्त के टाइम पे यहाँ पे जो है नाइनटी नाइन सेवन फिफ्टी यहाँ पे इन्वेस्ट किए थे और अभी तक मुझे फाइव पॉइंट फोर सेवन परसेंट का रिटर्न मिल चुका है। इस एमएलडी के अंदर जो मिनिमम रिटर्न से मैक्सिमम रिटर्न थे वो डिफरेंट थे और उस टाइम पे मैंने वीडियो भी बना रखा था, तो अगर आप लोगों को वो चेकआउट करना है तो उसके लिंक में मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो देखिए अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो इस टाइप के एमएलडी के अंदर कौन इन्वेस्ट कर सकता है, जिसको लग रहा है कि अभी मार्केट बहुत ज्यादा हाई है और उसको ये डर है कि अभी मैं अपनी सिक्योरिटी को बेचूं नहीं बेचूं, या लेट सपोज कोई फर्स्ट टाइम यहाँ पे स्टॉक मार्केट के अंदर एंटर कर रहा है लेकिन उसको डर लगता है कि मेरे को लॉस वगैरह ना हो जाए, या अगर आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई भी करना चाहते हो उस टाइप के एमएलडी में इन्वेस्ट करके, तो डेफिनेटली आप इस टाइप के सिक्योरिटीज को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। तो guys hope you like this video. अगर आप IncredMoney प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करना चाहते हैं, link in the description box. बाकी अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.